शरद पवार ने इस्तीफा वापस लेने की घोषणा पत्र परिषद के दौरान की और उस समय अजित पवार की गैर मौजूदगी ने तो सवाल ही खड़े कर दिए थे। लेकिन इस बीच पवार के पीछे बैठी महिला कार्यकर्ता को लेकर नागरिकों में तेजी से चर्चा शुरू हो गई है।
इन दिनों एनसीपी अध्यक्ष पद से शरद पवार के इस्तीफा देने के बाद राज्य के साथ साथ पूरे देश में राजनीतिक गलियारों में हलचल मच गई थी। उसके बाद कार्यकर्ताओं द्वारा हर स्तर पर आग्रह करने के बाद शरद पवार ने अपना इस्तीफा वापस लिया, जिसकी जानकारी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से नागरिकों को दी। इस दौरान अजित पवार की गैर मौजूदगी ने पार्टी पर कई सवाल खड़े तो किए ही, लेकिन साथ में शरद पवार की ठीक पीछे बैठी महिला कार्यकर्ता की मौजूदगी से नागरिकों के बीच चर्चा का विषय बन गया है। कई लोग ये जानना चाह रहे हैं कि आखिर ये महिला है कौन और इतने महत्वपूर्ण मौके पर वो ठीक पवार के पीछे कैसे। तो इन्हीं सवालों का जवाब देते हुए आपको बताते चले कि ये महिला सोनिया दुहान है, जो कि राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष है। इतना ही नहीं, वो शरद पवार के खास सहकारियों में से एक है। राष्ट्रवादी कांग्रेस के लिए सोनिया ने कई ऐसे प्रभावशाली काम किए हैं जिससे उन पर पवार का भरोसा बढ़ता चला गया। अब जानना यह है कि पत्र परिषद में उन्हें ठीक अपने पीछे बैठाकर पवार क्या संदेश देना चाह रहे हैं। शरद पवार ने इस्तीफा देने के कुछ दिन पहले रोटी घुमाने की घोषणा की थी, जिसके तहत पार्टी के नए युवाओं को मौका देने की इच्छा व्यक्त की थी और इस पत्र परिषद के दौरान उन्होंने संगठन में बदल करने की घोषणा की है, जिसके तहत भविष्य में सोनिया दुहान ये पार्टी के लिए एक भरोसेमंद और बेहतरीन नेता होने का संदेश पवार ने इस पत्र परिषद में उन्हें अपने साथ रख कर दिया हो, ऐसी चर्चा नागरिकों में चल रही है। इस पत्र परिषद में और भी कई नए युवाओं के चेहरे देखे गए। अब पवार पार्टी की कमान युवाओं के कंधों पर सौंपने के प्रयास में जुट गए हैं। INBCN news के लिए माहिन पठान की रिपोर्ट।